जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में अपकमिंग सीडीएस को टारगेट करते हुए हम Economics के कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स देखेंगे। ना केवल ये सीडीएस के एग्जाम के लिए बल्कि सिविल सर्विसेज और यूपीएससी या स्टेट पीएससी के द्वारा किसी भी एग्जाम में आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे। तो अगर आपने Economics पढ़ी है तो ये क्वेश्चन डेफिनेटली आपके लिए काफ़ी अच्छा प्रिपरेशन का स्रोत होंगे। इसके अलावा अगर आपने नहीं भी पढ़ी है फिर भी मैं सारी चीज़ें डिटेल में कवर करूँगा, तो वहाँ से भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। इस वीडियो में तो हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कवर करेंगे, बट आने वाले लेक्चर्स में मैं खुद भी काफ़ी सारे क्वेश्चन फ्रेम करूंगा according to the recent pattern और जिसके, जिस कॉन्सेप्ट के रिपीट होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हो। बट फिलहाल मैं आपको कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट से रूबरू करवाना चाहता हूं जिनसे अक्सर क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, और अगर आप कुछ दस पंद्रह इंपॉर्टेंट टॉपिक को प्रिपेयर कर लें तो वहाँ से ज़रूर ही कुछ क्वेश्चन रिपीट होंगे। तो इसमें से ये जो मैं पहला क्वेश्चन यहाँ पे कवर करूँगा, इसे आप देखेंगे कि अलग-अलग तरीके से, अ, क्वेश्चन की लैंग्वेज बदल करके या फिर कुछ पैटर्न को चेंज करके क्वेश्चन काफ़ी सारा पूछा गया है। तो स्टार्ट करते हैं फिर इस वीडियो को। और देखिए, इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये कहूँ कि अगर आपने इन क्वेश्चंस को कवर किया है ऑलरेडी तो दोबारा अटेम्प्ट करें वीडियो पॉज करके, इसके बाद एक्सप्लेनेशन सुनें, because इससे काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। तो ये क्वेश्चन देखिए सीडीएस का ही पूछा हुआ है, रिसेंट का ही क्वेश्चन है। A market in which there are large number of firms, homogeneous product, infinite elasticity of demand for an individual firm and no control over price by firms is termed as. यानी आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं और बताना है कुछ फीचर्स के आधार पर कि ये किस तरीके का कंपटीशन है। तो ये क्वेश्चन मैंने पहले भी कवर किया है और जब हम सीडीएस की क्वेश्चंस, CDS 2022 के क्वेश्चन एनालाइज कर रहे थे तो इससे रिलेटेड आठ दस सवाल हमने कवर किए थे जो कि प्रीवियस ईयर में ही पूछे गए थे। तो एक बार दोबारा इस चीज़ को डिस्कस कर लेते हैं। हालांकि मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप प्रीवियस ईयर जितने भी मैंने सेट्स बनाए हैं, इवन अब मैं सारी प्लेलिस्ट की लिंक भी डाल रहा हूं, वहां से भी आप जा करके प्लेलिस्ट कंप्लीट कर लें, because previous year question he last time में आपकी हेल्प करेंगे। फिलहाल इस क्वेश्चन को समझते हैं। देखिए, एक फ्री मार्केट में मेनली चार तरह के कंपटीशन देखने को मिलते हैं। पहला है परफेक्ट कंपटीशन, दूसरा मोनोपोलिस्टिक, तीसरा ओलिगोपोली और चौथा मोनोपोली। तो बहुत ही ध्यान से आप समझिएगा। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं मोनोपोलिस्टिक की। ये सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछा गया है। और देखिए, मोनोपोली और मोनोपोलिस्टिक सुनने में सिमिलर से लगते हैं, बट ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अगर मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन की बात करें तो कुछ इंपॉर्टेंट फीचर हैं। एग्जाम्पल से ये मैं आपको क्लियर कर दूंगा और इसे मैं एग्जाम्पल से ही याद रखता हूँ, काफ़ी लंबे समय तक आपको ये याद रहेगा। देखिए, बहुत सारे जो सेलर्स हैं यहाँ पे वो डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट को ऑफर करते हैं। डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है? वैसे प्रोडक्ट जो आपस में थोड़ा अलग हैं बट सिमिलर पर्पसेस को सर्व करते हैं। एग्जाम्पल के लिए लेट सपोज अगर आपको डिटर्जेंट की ज़रूरत है तो कई सारी ब्रांड है, जैसे सर्फ एक्सेल है, या फिर एरियल है, ओके, या फिर घड़ी है, तो अलग अलग तरीके के यहाँ पे ब्रांडिंग है, बट है तो सभी डिटर्जेंट, बट आपस में तो अलग है। हो सकता है थोड़ी क्वालिटी अलग हो, पैकेजिंग अलग हो, या फिर कीमतों में अलग अलग हो। तो इस तरह से आप कह सकते हो कि सिमिलर पर्पस को तो सर्व कर रहे हैं, बट थोड़े यहाँ पे जो प्रोडक्ट है ये आपस में अलग हैं। तो ये एग्जाम्पल है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन का। तो इससे क्वेश्चन भी पूछा गया I think C D S two twenty twenty two में, एकदम रिसेंट वाले पेपर में, उस क्वेश्चन को भी हम कवर करने वाले हैं। फिलहाल आप ये समझिए कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन को आप कैसे याद रखेंगे। बहुत सारे सेलर्स होंगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कि डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट होंगे, ठीक है, होमोजीनस प्रोडक्ट नहीं होंगे, डिफरेंशिएटेड होंगे और आपस में थोड़े से अलग होंगे, लेकिन पर्पस इनका सेम होगा। थोड़ा सा यहाँ पे सेलर इस तरीके से फ़ायदा ले सकते हैं, अगर इन्हें ये पता चल जाए कि कंज्यूमर किस तरह की प्रोडक्ट लेना चाह रहे हैं, तो इस आधार पर थोड़ा वो ले सकते हैं इसमें बेनिफिट। तो ये हमने मोनोपोलिस्टिक देखा। इसके बाद पहले मैं मोनोपोली कवर कर लेता हूँ, उसके बाद हम ओलिगोपोली की बात करते हैं। देखिए मोनोपोली में क्या होता है, मोनोपोली का मतलब आपको पता है, मोनो का मतलब सिंगल होता है, तो यहाँ पे केवल एक ही सेलर होगा पूरे मार्केट में, राइट। तो ये नहीं देखने को मिलेगा फ्री मार्केट इकोनॉमी में, because ऐसा तो होगा नहीं कि एक ही सेलर सारी चीज़ें बेचे, कई सारे सेलर्स हो सकते हैं। The market could be a geographical area such as city or regional area and does not necessarily have to be an entire country. तो हो सकता है किसी छोटे एरिया में एक ही सेलर हो किसी चीज़ को बेचने वाला, तो वहाँ पे मोनोपोली देखने को मिल सकती है। But monopolistic is completely a different thing. जैसे एग्जाम्पल से मैंने आपको समझाया डिटर्जेंट वाले एग्जाम्पल से, वैसे ही कई सारे एग्जाम्पल्स आप ले सकते हैं। अच्छा, ओलिगोपोली की बात करते हैं। देखिए ओलिगो का मतलब फ्यू होता है और पोली का मतलब होता है, जैसा कि अभी हमने कवर किया मार्केट सिस्टम। और जैसे ओलियर्की एक टर्म है इंग्लिश में, इसका मतलब होता है कि ऐसा किंगडम जिसमें कुछ रूलर्स रूल कर रहे हो। तो ये हमने कवर भी किया हिस्ट्री में, अगर आपको याद हो तो। देखिए ओलिगोपोली के अंदर क्या होता है, एक कुछ जो सेलर हैं ये बहुत ही बड़े बहुत ही बड़े पोर्शन को प्रोडक्ट प्रोडक्ट के मार्केट में कंट्रोल करते हैं, इसके सप्लाई को। लेकिन खास बात यहाँ पे ये है कि चूंकि प्रोडक्ट सिमिलर होते हैं, इसलिए अगर एक कंपनी दाम घटाती है तो बाकियों को भी घटाना पड़ता है। तो यही ओलिगोपोली का उदाहरण है। सिंपली आप ऐसे इसे इस तरीके से ध्यान रखिएगा कि ओलिगो का मतलब कुछ होता है, तो कुछ लोगों के द्वारा मार्केट को यहाँ पे कंट्रोल किया जा रहा है। दोस्तों स्क्रीन पर जो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है ये C D S one twenty two का है। आंसर करिए इस क्वेश्चन को। देखिए मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के फैक्टर्स आपसे पूछे जा रहे हैं। Differentiated product, large number of buyer and seller, barriers to entry, और चौथा है होमोजीनस प्रोडक्ट। तो इसके मैं ऑप्शंस नहीं दूंगा, आप इसे ऐसे ही ट्राई करिए। देखिए differentiated product obviously differentiated product है, जैसा कि मैंने आपको बताया। होमोजीनस प्रोडक्ट तो है ही नहीं, तो इस वजह से वन होगा तो फोर नहीं होगा। Large number of buyer and seller और बैरियर टू एंट्री, तो ये आपस में सारे ही ऑप्शन अगर आप देखें तो एक दूसरे के उल्टे हैं, जैसे डिफरेंशिएटेड है फिर होमोजीनस है, तो हमें पता है कि डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट होंगे ना कि होमोजीनस। तो वन सही है, फोर गलत है। केवल इतना ही आपको पता रहता तो आंसर निकल करके आ जाता। दूसरा, अगर large number of buyer and seller की बात करें तो बिल्कुल सही है, एक ही प्रोडक्ट के कितने सारे बायर्स और सेलर्स हैं और इस तरीके से ये मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन होते हैं। बैरियर्स टू एंट्री, कोई बैरियर नहीं होती, तभी तो लार्ज नंबर ऑफ बायर और सेलर एग्जिस्ट करते हैं। जिनकी भी, जिनके पास भी संसाधन हो और सेलिंग करना चाहे प्रोडक्ट को, वो बिल्कुल सेलिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या होता, वन एंड टू। दोस्तों ये question C D S one two thousand nineteen का आंसर करिए इस क्वेश्चन को। पूछा जा रहा market situation when many firm sell similar product but not identical product is termed as, यानी एक ऐसी मार्केट सिचुएशन जहां पे बहुत सारे जो फर्म्स हैं ये सिमिलर प्रोडक्ट को सेल करते हैं लेकिन सेम प्रोडक्ट को सेल नहीं करते हैं। तो अभी मैंने एग्जाम्पल से आपको समझाया, और भी कई सारे आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। जैसे अगर बिस्किट का एग्जाम्पल लें तो बिस्किट में भी क्या है, अलग-अलग तरीके की पैकेजिंग है, अलग-अलग ब्रांडिंग है और अलग-अलग सेलर हैं डेफिनेटली। बट बिस्किट जो है वो ओवरऑल हो सकता है क्वालिटी में भी अलग हो, बट कह सकते हैं आपकी सिमिलर से हैं, राइट। तो इस वजह से ये किसका एग्जाम्पल है, मोनोपोलिस्टिक का एग्जाम्पल है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन का। इस पैटर्न पे क्वेश्चन सीडीएस ही नहीं, एनडीए और कई सारे एग्जाम्स का फेवरेट है। इवन CAPF में भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, बट हम उन क्वेश्चंस को ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, तो फिलहाल हम सीडीएस के ही क्वेश्चन कवर करेंगे। तो इस वजह से अगर आप देखना चाहते हैं उन वीडियोस को तो प्लेलिस्ट चेक करिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की। A market in which there are large number of seller of a particular product but each seller sell somewhat differentiated. एक ही सवाल घुमा फिरा करके पूछा जा रहा है, सही आंसर मोनोपोलिस्टिक है। तो मतलब आप कह सकते हैं कि ऐसे क्वेश्चन 2012 से ही पूछे जा रहे हैं। फिलहाल सही आंसर क्या है इसका, मोनोपोलिस्टिक है, ऑप्शन सी। ना इस क्वेश्चन को देखिए, फिलहाल तो मैंने एक क्वेश्चन लिया बट इस पैटर्न पे बहुत सारे क्वेश्चन हैं। एक्चुअली ये टर्म्स वाला क्वेश्चन है। The situation in an economy which is growing slowly along with rapid inflation यानी rising price level is called. एक ऐसी अवस्था इकोनॉमिक, इकोनॉमी की जो धीरे धीरे बढ़ रही है, यानी इकोनॉमी की ग्रोथ जो है ये बहुत स्लो है, लेकिन स्लो होने के साथ साथ बहुत ही तेज़ी से इन्फ्लेशन देखने को मिल रहा है, यानी जो सामान है उनकी कीमतें काफ़ी तेज़ी से बढ़ती जा रही हैं, इन्फ्लेशन हो रहा है। तो इस तरह की सिचुएशन क्या कहलाती है? बेसिकली ये इन्फ्लेशन का एक टाइप है। इन्फ्लेशन के कई सारे टाइप्स होते हैं, स्टेगनेशन होता है, स्टेगफ्लेशन होता है, उन चीज़ों को अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आंसर करिए, फिर ऑप्शन है हमारे पास स्टेगनेशन, आगे ऑप्शन है डिफ्लेशन, फिर स्टेगफ्लेशन, चौथा है रिसेशन। दोस्तों देखिए इसका सही आंसर है स्टेगफ्लेन, स्टेगफ्लेशन। स्टेगफ्लेशन दो वर्ड से बना है, स्टेगनेशन प्लस इन्फ्लेशन। देखिए चीज़ों को अगर आप समझ के चलेंगे तो आपको याद रटना नहीं पड़ेगा, बहुत आसानी से आपको याद रह जाएंगी। स्टेगनेशन प्लस इन्फ्लेशन।
स्टेगनेशन का मतलब मंदी, यानी इकोनॉमी नहीं बढ़ रही है, साथ के साथ इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, इस वजह से इन दोनों टर्म्स को मर्ज करके स्टेगनेशन बनाया गया। तो ये काफ़ी एक्सट्रीम इकोनॉमिक सिचुएशन है और स्टेगनेंट ग्रोथ भी देखने को मिलता है, इन्फ्लेशन भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ती है। तब ये चीज़ें होंगी अगर इकोनॉमी में तो डेफिनेटली इकोनॉमी की हालत खस्ता रहेगी, अनएम्प्लॉयमेंट वगैरह काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और वैसे भी अगर इन्फ्लेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ती है तो चीज़ें फिर ख़राब देखने को मिलती है। बट अगर स्लो लेवल में इन्फ्लेशन हो रहा है तब तो फिर ये फास्ट ग्रोइंग इकोनॉमी की साइन है, क्योंकि लोगों के पास ज़्यादा पैसा होगा तभी वो ज़्यादा अमाउंट में चीज़ें खरीद पाएंगे और इस तरीके से इकोनॉमी की ग्रोथ देखने को मिलेगी, ओवरऑल हेल्थ और सारी चीज़ों में इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो ये मैंने रेड कलर में लिख दिया, बस आप इस चीज़ को याद रखें, काम बन जाएगा। यानी हाई इन्फ्लेशन है, काफ़ी तेज़ी से इन्फ्लेशन देखने को मिलेगी, अनएम्प्लॉयमेंट वगैरह काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और लो ग्रोथ देखने को मिलेगी। और ये किस तरीके की इकोनॉमिक है? मंदी वाली इकोनॉमी है, यानी स्टेगनेंट इकोनॉमी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which one of the following is a function of money, यानी मुद्रा के बारे में आपको बताना है कि कौन सा मुद्रा का कार्य है। Act as an intermediate in the exchange process, यानी एक्सचेंज प्रोसेस के टाइम पे ये इंटरमीडिएट के जैसा एक्ट करता है। दूसरा, acts as a store of value, यानी किसी चीज़ को वैल्यू के रूप में आप स्टोर कर सकते हैं मनी के माध्यम से। तीसरा यह है used as the unit of account, यानी अकाउंट के यूनिट के रूप में यूज किया जा सकता है। और चौथा यह है कि रेगुलेटिंग कंजम्पशन, कंजम्पशन यानी खर्चों को रेगुलेट करने के लिए आप मनी का यूज कर सकते हैं। देखिए इसका सही आंसर जो है which of the following is, वो ऑप्शन डी होगा। और असल में ये क्वेश्चन जो है ये not a function है, पता नहीं ये टाइपिंग में किस वजह से एरर आ रही है, बट, uh, मैंने सही टाइप किया था। तो not a function of money, तो बताना है आपको कौन सा फंक्शन नहीं है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही होगा। क-, कंजम्पशन को रेगुलेट करने के लिए मनी, अ, मनी का इस्तेमाल नहीं हो सकता, because obviously consumption का मनी से क्या लेना देना है, किसी चीज़ की अगर कंजम्पशन बढ़ेगी तो बढ़ेगी, ठीक है। बाकी ऑप्शन समझ लेते हैं। अ, क्या ये एक्सचेंज प्रोसेस में इंटरमीडिएट का ऐसा काम करता है? ऑब्वियसली मनी का काम ही यही है कि किसी चीज़ को, अ, जब किसी सामान के बदले खरीदा जाए, तो ये एक तरीके से इवन अगर आप बार्टर सिस्टम भी देखें तो बार्टर सिस्टम में जो मेन लिमिटेशन थी वो यही थी कि जो मनी है उस टाइम पे मनी यूज नहीं किया जा रहा था। तो पहला तो ये कि डबल वांट चाहिए थी, यानी जो चीज़ आप खरीदना चाहें और सामने वाला उस चीज़ को लेने को इच्छुक हो, तो इस तरीके से चीज़ें चल रही थी। और दूसरा तो ये कि स्टोर ऑफ वैल्यू नहीं था, मतलब आप स्टोर करके मनी को रख सकते हैं लंबे टाइम तक, बट चीज़ें तो ख़राब हो जाती हैं, इस वजह से उन्हें लंबे समय तक स्टोर नहीं किया जा सकता था। और यूनिट ऑफ अकाउंट के हिसाब से हम मनी का यूज कर सकते हैं। मनी के मेन थ्री प्राइमरी फंक्शन आप देख सकते हैं, मीडियम ऑफ एक्सचेंज के जैसा यानी इंटरमीडिएट के जैसा, दूसरा स्टोर ऑफ वैल्यू के जैसा, तीसरा यूनिट ऑफ अकाउंट के जैसा। मीडियम ऑफ एक्सचेंज का मतलब यही है कि आप बाय और सेल कर सकें चीज़ों को। और सबसे लिक्विड लिक्विड एसेट है। लिक्विड का मतलब आपको मैंने बताया था, लिक्विड का मतलब यह है कि किस चीज़ को आप जितनी जल्दी से यूज कर सकें। जैसे मान लीजिए, अ, मनी है, तो मनी तो ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा लिक्विड है, आप डायरेक्टली किसी भी चीज़ को मनी से खरीद सकते हैं अगर वो चीज़ बिक रही है तो। बट अगर आप बट अगर आप बाकी संपत्तियां देखें जैसे सोने या फिर, अ, लेट सपोज लैंड, तो ये चीज़ें उतनी ज़्यादा लिक्विड नहीं है क्योंकि तुरंत ही गोल्ड को कन्वर्ट किया जा सकता है मनी में। तो बाकी चीज़ों के मुकाबले तो लिक्विड है बट मनी के मुकाबले थोड़ी कम लिक्विड है। तो ये सब कुछ मैंने कवर किया है, आप इन चीज़ों को आसानी से समझ सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मुझे एक कंसेप्ट समझाना था फिएट मनी का और लीगल टेंडर का। देखिए जो करेंसी नोट्स होती हैं ये, या फिर जो कॉइन्स होती हैं ये फिएट मनी कहलाती हैं। फिएट मनी का मतलब क्या होता है? फिएट मनी का मतलब ये होता है कि इनकी इंट्रिंसिक वैल्यू जो है वो इनमें मौजूद होती है, जैसे गोल्ड या फिर सिल्वर कॉइन की तरह। इस वजह से ये फिएट मनी कहलाती हैं। लीगल टेंडर क्या होते हैं? लीगल टेंडर वैसी मुद्राएँ होती हैं जिसे किसी सिटीजन के द्वारा मना नहीं किया जा सकता। जैसे जब डिमोनेटाइजेशन हुआ था तो पाँच सौ और हज़ार के जो नोट है वो लीगल टेंडर उस टाइम पे नहीं थे। क्यों? क्योंकि अगर लीगल टेंडर वो होंगे तो फिर किसी पर्सन के द्वारा रिफ्यूज़ नहीं किया जा सकेगा। तो बस इस चीज़ को ध्यान रखिए, जो वैधानिक रूप से आप लेने को बाध्य हो, आप ये नहीं कह सकते कि किसी और मुद्रा में पे मुझे करिए, तो इस वजह से ये लीगल टेंडर कहलाते हैं। दोस्तों आइए यहाँ पे कुछ और टर्म्स कर लेते हैं और इसके बाद अगर आप इन चीज़ों को अच्छे से समझ लेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी, because in terms के ऊपर मैं क्वेश्चन कवर करने वाला हूँ प्रीवियस ईयर भी और इसके अलावा खुद से भी क्वेश्चन फ्रेम करने हैं मुझे काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट वाले। तो इस चीज़ को अच्छे से समझ लीजिए। देखिए कैश रिजर्व रेशियो की बात करते हैं, जिसे शॉर्ट में सी आर आर कहा जाता है। तो नाम से ही समझिए ये कुछ कैश से रिलेटेड लग रहा है, कैश रेशियो की बात की जा रही है। तो सिंपली ये बात है कि बैंक्स को कुछ अमाउंट अपने साथ, आ, कुछ अमाउंट जो है ये आरबीआई में डिपॉजिट करने होते हैं। क्यों? बेसिकली इसका मतलब होता है बैंक रन की सिचुएशन से बचा जा सके। और बैंक रन क्या होता है? बैंक रन का मतलब ये है, मान लीजिए कि काफ़ी सारे लोग जो हैं जिन्होंने बैंकों में अपना पैसा डिपॉजिट किया है वो एक ही साथ पैसे विड्रॉल के लिए आ जाएं, तो उस टाइम पे बैंक रन की सिचुएशन हो जाएगी, कैश की कमी पड़ जाएगी बैंक में, तो उस टाइम पे फिर सी आर आर हेल्प करता है। इसी तरीके से एस एल आर भी है, वो भी हम देखने वाले हैं। तो ये सिंपली आपको ध्यान रखना है, रीज़न इंपॉर्टेंट नहीं है बट ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि सी आर आर का मतलब क्या है। तो वो अमाउंट जो बैंक आरबीआई के पास रखने वाले हैं वो सीआरआर है। वर्तमान में सीआरआर कितना परसेंट है ये आप कमेंट करके बताइए। हाँ, एक चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आरबीआई इस पर कोई इंटरेस्ट नहीं देती है, ठीक है, यानी जीरो परसेंट इंटरेस्ट होता है सीआरआर में। इस वजह से बैंकों को कोई फ़ायदा नहीं होता सीआरआर से। लीगली कोई ऐसी मिनिमम या मैक्सिमम लिमिट नहीं है, इस वजह से आरबीआई सीआरआर के परसेंटेज को बढ़ाती या घटाती है, वो डिपेंड करता है इकोनॉमी पर। और सभी बैंकों को सीआरआर रखने ही है, हालांकि इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे स्लैब वगैरह बढ़ाया या घटाया जा सकता है आरबीआई के द्वारा, लेकिन सभी बैंकों को सीआरआर रखने ही है।
ना बात करते हैं एसएलआर की, तो फुल फॉर्म होता है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। तो वो अमाउंट जो बैंकों को लिक्विड एसेट के रूप में रखने हैं। लिक्विड एसेट जैसा कि मैंने आपको बताया, जिससे आप तुरंत चीज़ें परचेज कर सकते हैं, जैसे कैश सबसे ज़्यादा लिक्विड है, इसके बाद गोल्ड का नंबर आता है और इसी तरीके से बाकी संपत्तियां आप अपने अकॉर्डिंग कैटेगराइज कर सकते हैं। तो इनमें एसएलआर है। और ना अगेन आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि बैंक जो है ये अपने, अपने जितने भी उनके एसेट्स हैं उसका कुछ जो हिस्सा है ये लिक्विड एसेट के रूप में क्यों रखते हैं। तो ऑब्वियसली यहाँ पे भी जो सिचुएशन है वो अगर कैश की अचानक ज़रूरत पड़े, जैसे काफ़ी लोग विड्रोवल वगैरह के लिए आ जाएं, तब एसएलआर काम करेगा। तो इसके नाम में ही लिक्विडिटी है, तो यहाँ से आप आसानी से याद रख सकते हैं। ना बात करते हैं रेपो रेट की। तो रेपो रेट क्या होता है? देखिए बैंक्स वगैरह जो हैं ये काफ़ी बार अपने जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ होती हैं जी सेक, इस पर हम डिटेल से डिस्कशन करेंगे Economics के लेक्चर में। तो गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ को आरबीआई के पास डिपॉजिट करती हैं और आरबीआई इस डिपॉजिट के बदले में शॉर्ट टर्म लोन देता है, यानी कुछ शॉर्ट पीरियड के लिए लोन दिया जाता है और इसमें जो आरबीआई को जो इंटरेस्ट रेट मिलता है वही रेपो रेट कहलाता है। असल में ये कुछ नहीं है बट रीपर्चेज एग्रीमेंट है, ठीक है। तो यानी ये एक तरीके का एग्रीमेंट है कि इनके जो जी सेक है ये फ्यूचर डेट में वापस परचेज कर लिए जाएंगे। तो बेसिक इसमें आपको डेफिनेशन ही पूछी जाती है, अगर आप ध्यान रखेंगे रेपो यानी रीपर्चेज, यानी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज डिपॉजिट तो रखी गई है बैंक के द्वारा, बट वो वापस परचेज कर ली जाएंगी, बट इस बीच जो शॉर्ट टर्म, शॉर्ट टर्म के लिए जो इंटरेस्ट कमाई होगी वही कहलाती है रेपो रेट। ना बात करते हैं रिवर्स रेपो रेट की। तो ये इंटरेस्ट रेट जो बैंक अर्न करती हैं while keeping their surplus fund with the RBI for short term to earn interest, यानी यहाँ पे उल्टा सिचुएशन है, नाम भी उल्टा है, रिवर्स रेपो रेट है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि रेपो रेट में हमने देखा कि आरबीआई को जो इंटरेस्ट मिल रहा था वो रेपो रेट था, बट यहाँ पे बैंकों को इंटरेस्ट मिल रहा है, तो इस वजह से ये रिवर्स रेपो रेट है। तो कुल मिलाकर के वही बात है, रीपर्चेज एग्रीमेंट वाली ही बात है। जो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ या सरप्लस फंड को भी रखा जाए तो कोलेटरल के रूप में, तो उस टाइम पे जो इंटरेस्ट रेट मिलेगी वो कहलाती है रेपो रेट या reverse repo rate, depending on the definition. Now हमने ये कवर कर लिया, कुछ क्वेश्चन भी हमने कवर किए हैं। इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल में डाल दे रहा हूँ, वहाँ से आप ज़रूर डाउनलोड करें, because ये जो टर्म्स हैं ये आप दोबारा पढ़ेंगे, इन्हें लिखेंगे, समझेंगे अच्छे से, तभी आपको कंप्लीट क्लैरिटी मिल पाएगी। और जैसे ही आपको इस पर, जैसे ही आप इस पर अच्छे क्वेश्चन लगा लेंगे, प्रीवियस ईयर वाले सारे क्वेश्चन कवर कर लेंगे, तो और भी काफ़ी ज़्यादा आप कॉन्फिडेंट फील करेंगे। सो, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये आपको सीरीज़ हेल्पफुल लग रही है तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, प्लेलिस्ट के इंपॉर्टेंट वीडियोस से आप ज़रूर लाभ लें। धन्यवाद।